ब्रेक के बाद खबरों में फिर से आपका स्वागत है जारकन एकाडमिक काउंसिल की ओर से आयोजित कमपार्टमेंटल परिक्षा का आयोजन शहर के विभिनक केंद्रों में हो रहा है जो एक अगस तक चलेगी जहारकन अकैडमिक काउंसिल की ओर से आयोजित कमपार्टमेंटल परिक्षा बुधवार को आरम भोल पहले इस परिक्षा को सप्लिमेंटरी के तौर पर जाना जाता था शहर में मैट्रिक के चार और इंटर के तीन केंडर है जमशेदपूर हाई स्कूल में भी सेंटर पर बच्चों ने परिक्षा में भाग लिया परिक्षा में मैट्रिक के कुल 1760 तथा इंटर के 2206 परिक्षारती भाग ले रहे हैं जो एक अगस्त तक चलेगी सब्सक्राइब अगस्त तक चलेगी यह तो करीब 38 स्कूल है क्योंकि को स्कूल में दो, को स्कूल में 10, को स्कूल में 20 इस तरह का स्टुएंटर इंटर इंटर किया और करीब 38 स्कूल में से 423 स्टुडिन यहाँ पर 31 के एट कूल मिला करें जमशेथपूर कॉपरेटिव कॉलेज में बुधवार को भी जम कर बवाल और हंगामा हुआ मामला इतिहास विभाग में फॉर्म वेरिफिकेशन को लेकर आरम हुआ कॉपरेटिव कॉलेज के इतिहास विभाग में कई ऐसे चात्र हैं जिनकी हाजरी मातर 10 से 12 प्रतीशत है ऐसे चात्र चात्राओं के फॉर्म को रोग दिया गया है विश्व विद्याले प्रबंधन के गाइडलाइन के मुताबिक 80 प्रतीशत उपस्तिती अनिवारे है बुधवार को NSUI के प्रभजोत सिंग ने छात्रों को लेकर कॉलेज में जम कर हंगामा किया और पचारे डॉक्टर SS रज्जी के साथ उनके कक्ष में देर तक बहसा बहसी भी हुई पचारे डॉक्टर SS रज्जी ने कहा कि मातर 10 से 12 प्रतीशत हाजरी वाले बच्चों को विश्व विद्याले किसी भी परिक्षा के लिए योग्य नहीं मानता उन्होंने कहा कि NSUI ने नेता द्वारा उन्हें धमकाया भी गया है इस्ट्री विभाग में कुछ लड़के लड़कियों का फारम वेरिफिकेशन नहीं हो रहा है उसकी वज़े है कि ये बच्चे अड़ीशन लिये हैं और कहीं दूसरी जगे नौकरी कर रहे हैं और इनका टेंडेंस जो है वो 10-12% है किसी का 7%, किसी का 10%, किसी का 12% ये चारे सबका वेरिफिकेशन कराने के लिए उपर प्रभजोत सिंग करके एक लड़का है जो अपने को कहता है मेले सिवाई के है मुझको मालूम नहीं है कि किसका है वो लड़का वो लड़का जबाव डाल रहा है पूरे विभाद को तंकी हुआ हिस्टी को तंकी हुआ है आज मेरे पास आयाँ कहता है आपको करना होगा हम पूरे कॉलेज को हम तोड़ देंगे और पूरे कॉलेज को परबाद कर देंगे उदर छात्र नेता ने कहा कि हाजरी रजिस्टर में नहीं ली गई है और इसके लिए बच्चों को खामयाजा भुगतना पग रहा है उनका ये अरोब है टीचर और बिबी कि वो अनुबस्तित रहते थे और एक और अरोब है कि वो रजिस्टर के बजाए साध्य पूझे मैं टेंडेंज लेते थे और उन्होंने क्लाइज भी किया और टीचर ने पूझा क्या किया भीका या बनाया उन्हें पता नहीं तो इसलि पूझे अरोब है उन्होंने खुझ एक शात्र नेता पर हमला करवा के अंटेंगे अगला क्या करने बारदवारे इस्थित पिपल्स अकैडमी में बुधवार को पूर रास्टपती स्वर्गिय डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम की पहली पुने तित्षी मनाएंगे मिसाइल मैन के नाम से चर्चित पूर्वरास्टपती डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम की पहली पुने तित्षी बुधवार को बारदवारे इस्थित पिपल्स अकैडमी में मनाई गई इस दौरान पोस्टर भी लगाए गए और बच्चों ने डॉक्टर कलाम पर आधारित लेख प्रतियोगिता में भाग लिया पुरुबरद राश्क्तपती रस्थरगी डॉक्टर एपी जे लिख लाम की पहली पुने कित्षी पर इस अबसर पर हमारे गई जेले के बच्चों ने उनकी विचारों की प्रदर्शी लगाई है उनके जोहें में विचार थे वोने अपने सूंगर अफ्षरों में डिस्प्ले किया है और आज हमारे बच्चे अरवाग लिए सभी राश्ट संत के उनकों है शास्री नगर का रहने वाला युवक्ट पिछले तीन दिनों से ला धंक से लापता है वो धत्केडी में एक दुकान में काम करता है उसके परिजनों ने कदमा थाना में गुमशुदगी का मामला दर्च कराया है पर तीन दिन हो जाने के बाद वे एसपी के पास पहुंचे है गुमशुदा के भाई फारुक का कहना है कि उसे अन्होनी की आश जाने के पहुंचे है दुकान पर जिया दुकान में मालमा आम नहीं है तो बुलेट हम बेटे पांच मिट दो गारे निकले निकले निकल लेकर भी उसके बाद से बाहर भी आज ब्रेक के बाद खबरों में फिर से आपका स्वागत है नगर विकास आवास विभाग द्वारा बुधवार को स्वच भारत के तहट स्कूली बच्चों के साथ एकरेली निकाली गई जो मानगो के विभिने छेत्रों से होकर गुझरी स्वच्छ भारत मिशन के तहट बुधवार को लोगों को जागरूग करने के उदेश से नगर विकास आवास विभाग मानगो द्वारा एक करेली निकाली गई जिसमें स्कूली बच्चों ने भी भाग लिया उन्होंने छेतर में घुम घुम कर लोगों को गंदगी न फैलाने प्लास्टिक का उप्योग न करने तथा बाहर में शौच न करने की अपील की कर लोग में लोग लोग भाग में भाग में लगी है